अच्छा तो हारून साहब अभी हम आगे चलते हैं अपने चैप्टर नंबर फोर के ऊपर, ठीक है, जो कि हमने वो वाला पेपर था जो पेपर हमने स्टडी किया था। ये हमारा अपना पेपर नहीं था क्योंकि हमारा अपना पेपर जो है वो अगले चैप्टर में। <clears throat> अच्छा इस चैप्टर के अंदर हम एनालिटिक सोल्यूशन फाइंड कर रहे हैं फॉर एम एच डी यानी magno magneto hydrodynamics boundary layer viscoelastic fluid flow over continuously moving stretching surface by home by the method of homotopy analysis with two auxiliary parameters. अच्छा बेसिकली हम इसमें एक जो सोल्यूशन फाइंड करना चाह रहे हैं एक ऐसी सिचुएशन का जो सिचुएशन ये लिखी हुई है यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये बेसिकली एक ना सिचुएशन है जिसका कि सोल्यूशन हम फाइंड कर रहे हैं किस मेथड से, होमोटॉपी, यानी कि एक मतलब कि विस्को इलास्टिक यानी फ्लूइड जो जिसको हम कहते हैं विस्कस फ्लूइड भी कहते हैं, वो वो फ्लो कर रहा है, ठीक है। अब ये फ्लूइड जो है वो किस पे फ्लो कर रहा है? एक ऐसी सरफेस पे फ्लो कर रहा है जो सरफेस ख़ुद भी मूव कर रही है। स्ट्रेचिंग सरफेस वो होता है, फ़र्ज़ करो जैसे चादर है ना हमारे पास, उसको अगर खींच लो चारों तरफ से तो वो स्ट्रेच हो जाती है। तो एक स्ट्रेचिंग सरफेस है जो ख़ुद भी मूव कर रही है और उसके ऊपर फ्लूइड भी मूव कर रहा है, ठीक है। और वो चूँकि बाउंड्री लेयर भी इसलिए बना रही है कि ज़ाहिर सी बात है वो विस्कस फ्लूइड है ना इसलिए। और वो किस कंडीशन में हम उसको ले रहे हैं, वो कौन सा है, मैग्नेटो हाइड्रो डायनेमिक्स, जिसके अंदर हमारे पास ऐसा फ्लूइड होता है जिसको हमने अंडर the magnetic field रखा होता है, ठीक है। तो इस तरह का एक फ़्लो है जिसको हम, जिसके सोल्यूशन फाइंड कर रहे हैं अप्रॉक्सीमेट। अप्रॉक्सीमेट का मतलब होता है यानी कि वो तकरीबन करीब करीब उसके एक्चुअल वैल्यू के होते हैं वो, ठीक है। और किस मेथड से कर रहे हैं, होमोटॉपी वाले मेथड से, जिसमें दो एक्सिलरी पैरामीटर जनरेट होंगे। हम आगे देखेंगे कि वो एक्सिलरी पैरामीटर कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले तो उसमें हमने उसका एक ओवरव्यू दिया है, उसका एक इंट्रोडक्शन दिया है, ठीक है, कि हम इसमें क्या करेंगे। इस आइडिया जो ऊपर ये आइडिया लिखा हुआ है ना, ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस आइडिया को मैथमेटिकली क्या करेंगे, इसको हम प्रूफ करेंगे और उसको ग्राफिकली क्या करेंगे, उसको रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। किसको रिप्रेजेंट करेंगे, यही जो ऊपर पूरा जो टॉपिक लिखा हुआ है यहाँ तक, ये पूरा ये वो है जो ऊपर लिखा हुआ है ना, इसका चैप्टर का नाम, ये वो चीज़ है जिसको कि हम क्या देखना चाहते हैं मैथमेटिकली और ग्राफिकली। फ्लूइड डायनेमिक्स के अंदर हमें पता है कि जो बाउंड्री लेयर है for the scenario of stretching sheet, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस जो है ना वो इंजीनियरिंग और इंडस्ट्रियल प्रोसेस के अंदर है। लाइक क्रिस्टल ग्रोथ, मेटलर्जी, मेटलर्जी वो होता है जो मुख्तलिफ वो जो वो जो धातुओं को आपस में जो मिक्स करते हैं उसको कहते हैं metallurgy. And polymer process, polymer process मतलब जिस तरह को प्लास्टिक की चीज़ों को हम जो बनाते हैं जिस वक्त, जिस तरह ये पॉलीमर पाइप्स होते हैं मुख्तलिफ प्लास्टिक के पाइप, प्लास्टिक की चीज़ें जो बनती हैं ना, ये पॉलीमर होती हैं बेसिकली। तो इस तरह के इंडस्ट्रियल प्रोसेस के अंदर ये वाला जो है ना फिनोमेना यूज़ होता है, ठीक है। अच्छा, इस सिचुएशन में हम जो है वो जो न्यूमेरिकल टेक्निक जो यूज़ करेंगे वो है रुंगे कुट्टा, जिसको कि फोर्थ ऑर्डर के लिए हमने क्या करना है, अप्लाई करना है इसके ऊपर, ठीक है। Comes out based on suction and blowing. Suction वो होता है कोई चीज़ जज्ब करना और ब्लोइंग वो चीज़ होती है जो अपने में से निकालना, ठीक है। Of the steady boundary layer and study the heat analysis regarding the thermal radiation. इसमें थर्मल रेडिएशन को डिस्कस करेंगे और उसकी हीट एनालिसिस भी करेंगे, ठीक है। हीट एनालिसिस वो होता है ना कि हमारे पास जिसमें कि हम हीट को भी देखते हैं कि इस पूरे फिनोमेना में हीट का क्या अमल दखल है। We have also, अच्छा इसमें जो फ्लूइड है वो ज़ाहिर सी बात है वो नॉन न्यूटनियन है, क्योंकि हम वो जो विस्कस फ्लूइड होता है बेसिकली वो होता ही वो नॉन नॉन न्यूटनियन है, ठीक है। उसको इन्वेस्टिगेट करेंगे स्ट्रेचिंग शीट के ऊपर, ठीक है। स्ट्रेच मतलब कि जो जो खिंची हुई होती है हमारे पास, ठीक है। अच्छा, इस सारे प्रोसेस के लिए हम जो यूज़ करेंगे टेक्निक वो है होमोटॉपी एनालिसिस जो मेथड है, ठीक है। अच्छा, होमोटॉपी एनालिसिस मेथड के बाद अब फ्लो एनालिसिस क्या है कि हमारे पास जो फ्लूइड है वो वो टू डायमेंशनल है, यानी कि एक्स एक्सिस भी पर भी वो जा रहा है और दूसरी बात है कि उसकी हाइट भी कुछ है हमारे पास उस फ्लो की, और वो चूँकि बाउंड्री लेयर भी उसमें जो बन रही है क्योंकि विस्कस फ्लूइड है और इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग है क्योंकि वो ये मैग्नेटो हाइड्रोडायनेमिक्स की वजह से, ठीक है। और उसके जो रिजल्ट्स को हम एनालाइज करेंगे, यानी कि इस फ्लूइड के जो कि incompressible laminar flow convection and flow over the porous medium of stretching surface. अब ये जो सारा कुछ वहाँ पे लिखा हुआ है, चूँकि यहाँ पे एक रेफरेंस दिया हुआ है जिसकी वजह से हमने सारा सिनेरियो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से जो ना वो हम क्या करते हैं कि साइंटिफिक इक्वेशन इसकी प्रूफ करेंगे किस किस के लिए, मोमेंटम, मास एंड एनर्जी के लिए। तो ये कंटिन्यूटी इक्वेशन को लिया, इस पर यानी वेलोसिटी को चेक किया, यहाँ पे टेंसर यूज़ किया टी डैश जो कि किसके बराबर है हमारे पास वो टेंसर, वो बेसिकली जो स्ट्रेस टेंसर है जो कि सेकंड ग्रेड फ्लूइड के लिए, ठीक है, जिसकी कि ये इसकी वैल्यू बेसिकली ये दी हुई है पूरी, और अगले स्टेप में ये वैल्यू यहाँ इसमें अब ये ये मसला है कि ये ए वन ए टू क्या चीज़ है। फर्दर ए वन को हमने एक्सप्लेन किया कि ए वन इसके बराबर है और ए टू इसके बराबर है, ठीक है। और अब इसमें एल भी एक है क्वांटिटी, ये एल क्या है, अब एल की ये हमारे पास पूरा क्या है एक यानी कि एक पूरा यानी मैट्रिक्स है, और मैट्रिक्स के अंदर देखो सिर्फ एक्स वाई कंपोनेंट्स आ रहे हैं, क्योंकि जेड इसलिए नहीं क्योंकि ये टू डायमेंशन है ना, इसलिए। तो इसको हम क्या करेंगे, अब ये कंटिन्यूटी इक्वेशंस के ज़रिए इसको प्रूफ किया है, ये सारी वैल्यूज़ को, यानी ये कंटिन्यूटी इक्वेशन। अब जो है इसमें ये होता है कि पेपर्स में या थीसिस के अंदर कंप्लीट जो है वो सोल्यूशन हम नहीं लेते, हम क्या करते हैं कि इक्वेशंस को लेके यानी कंटिन्यूटी इक्वेशन प्रूफ की, उसके बाद नेवियर स्टोक्स से इसको प्रूफ किया, ठीक है। सिर्फ ऊपर खाली रेफरेंस देते हैं कि हम कौन सी इक्वेशन को यूज़ कर रहे हैं। तो ये बेसिकली हमारे पास सबसे पहले कोई भी प्रॉब्लम जो होती है उसमें सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस आती हैं, ठीक है ना। ये उसकी बाउंड्री कंडीशंस है हमारे पास, ठीक है। और दूसरी बात है कि इतना ज़्यादा ये डीपली नहीं पूछते वो लोग कि ये इक्वेशन कैसे आ गई है, ये चीज़ क्यों है, ये चीज़ ऐसे क्यों लिखी, बस वो एक ओवरव्यू लेते हैं कि आपने काम क्या किया है। तो आपने ये बताना है कि हमने इस सिनेरियो के अंदर सबसे पहले उसकी ये पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व किया, फिर उसकी बाउंड्री कंडीशंस को देखा अकॉर्डिंग टू the conditions जो है, ठीक है। ये सारा करने के बाद फिर हमने जो है इसको सिमिलरिटी कुछ पैरामीटर्स लिए जिसको हम यूज़ करेंगे सिमिलरिटी ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर, ठीक है, जिससे ये हमारे पास क्या आ जाएगी, एक ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन आ जाएगी। यानी कि पार्शियल से हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, ऑर्डिनरी के अंदर, और उसके अंदर हमारे पास उसकी बाउंड्री कंडीशंस भी चेंज हो गई, ठीक है। तो अब इसमें जो है हमारे पास ये जो ओ डी ई है इसको हमने सॉल्व करना है, ठीक है। तो ऊपर ये तो थी हमारे पास किस हवाले से इक्वेशन, यानी मोमेंटम की इक्वेशन थी। अब इसकी हीट ट्रांसफ़र इक्वेशन के लिए उसकी जो है पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन ये लिखी हुई है, तो इसके अंदर ये पैरामीटर यूज़ किए सारे, और उसके बाद हमारे पास जो है ना वो दो तरह की अब हमारे पास चीज़ें इसमें आएंगी, जिसको ऊपर लिखा था ना एक्सिलरी पैरामीटर, एक पी एस टी यानी प्रिस्क्राइब्ड सरफेस टेम्परेचर, यानी कि उसका सरफेस टेम्परेचर क्या है, तो उसके पैरामीटर्स लिए हमने टी, चूँकि टेम्परेचर की इक्वेशंस को टी से ड्राइव करते हैं ना, तो उसकी हमारे पास ये इक्वेशन ड्राइव होगी, ठीक है, और उसकी ये बाउंड्री कंडीशंस आ गई। एक दूसरा पैरामीटर जो एक्सिलरी था वो था प्रिस्क्राइब्ड वॉल हीट फ्लक्स, जिसको पी एच एफ कहते हैं, ये उसकी बाउंड्री कंडीशंस उसको हमने सारा सॉल्व किया, उससे ये इक्वेशन बनी हमारे पास, नीचे उसकी बाउंड्री कंडीशंस ये बनी है। अब ये दोनों इक्वेशंस को लेंगे, उसको किस मेथड से सॉल्व करेंगे, होमोटॉपी एनालिसिस के ज़रिए, ठीक है। तो ये हमने उसकी इनिशियल वैल्यूज़ ली, क्योंकि इक्वेशन हमारे पास तीन आई है ना। ऊपर मैं जाता हूँ, जैसे कि हमारे पास एक इक्वेशन ये थी, अच्छा, इससे ड्राइव करके हमने ये क्वेश्चन ली, जो एक ये ली और एक उसके बाद ये वाली क्वेश्चन ली, ठीक है ना। अब इन सबको उनकी जो इनिशियल यानी स्टार्टिंग जो वैल्यू जहाँ से हमने स्टार्ट करना है अपना जो प्रोसेस, वो लिए इनिशियल वैल्यूज़, क्योंकि होमोटॉपी को शुरू करने के लिए हमें एक इनिशियल वैल्यूज़ को भी हम इनिशियल फंक्शन को कंसीडर करते हैं, ठीक है। फिर उस पर लीनियर ऑपरेटर यूज़ करते हैं, ये उनके लीनियर ऑपरेटर हैं। अब जितने ऑर्डर की क्वेश्चन होगी उसी ऑर्डर का हम वो देंगे, ठीक है। ये फोर्थ और थर्ड ऑर्डर है, सेकंड और वन, सेकंड वन, चूँकि इसका हाईएस्ट ऑर्डर क्या था फोर्थ, इसलिए इसको ये वाली क्वेश्चन ली हमने। अच्छा, उसके ऊपर फिर उसके पैरामीटर्स हमने की define C one, C two, C three जो कोफिशिएंट थे उसी लीनियर ऑपरेटर के जो ऊपर ये वाले जो तीन जो लीनियर ऑपरेटर हैं उसी के हमारे पास क्या है, ये उसके कोफिशिएंट्स हैं। फिर यहाँ पे हमने सारा प्रोसेस किया कि इसको हमने इसको सॉल्व किया है with the help of MATLAB. अब देखो एक ऑक्सिलरी जो पैरामीटर पी एस टी था ये उस केस में ये प्रूफ हुआ है और ये पी एच एफ वाले केस में प्रूफ किया हमने, ठीक है। फिर इन क्वेश्चन को हमें दो दो केस में लेकर जाना है ना, क्योंकि दो एक्सिलरी पैरामीटर्स हैं, एक पी एस टी और पी एच एफ। तो ये क्वेश्चन ये पूरा हमने जो प्रोसेस हम जो चला रहे हैं ये बेसिकली पूरा होमोटॉपी एनालिसिस मेथड है, ये सारा जो इतना भी है, ठीक है। तो एंड पे जो हमारे पास ये सारा प्रोसेस होने के बाद अब हम देखेंगे, इसको एनालाइज करेंगे कि इसकी यानी कन्वर्जेंस के बारे में कि ये प्रोसेस जो हमें जो हमने लिया है उसके दो रिजल्ट्स बन गए हमारे पास, ठीक है। एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है, और एक ये वाला। तो तीन इक्वेशन है हमारे पास। अब इनके रिजल्ट्स को डिस्कस करने के लिए हम क्या करेंगे कि इसके ग्राफ्स प्लॉट करेंगे, ठीक है। तो एच जो पैरामीटर था उसके लिए ये दो ग्राफ्स हमारे पास आ रहे हैं कि जैसे जैसे जो है वो एच की वैल्यू को हम आगे बढ़ाते जा रहे हैं, हमारे पास ऊपर जो जी ऑफ जी ऑफ ज़ीरो और एफ के जो डेरिवेटिव मतलब हीट की और यानी मोमेंटम की और एनर्जी की जो इक्वेशन है वो कांस्टेंट होती जा रही है, मतलब कुछ वैल्यू पे जाके इंक्रीज़ हुई उसके बाद वो कांस्टेंट हो गई हैं, ठीक है। यहाँ पे भी बिहेवियर नज़र आ रहा है हमें, यानी एच के अगेंस्ट हमारे पास वो जो इम्पैक्ट है उसका, यानी एच, एच ट्रिपल डैश का, एफ ट्रिपल डैश का, वो ये बिहेवियर है कि वो भी कुछ वैल्यू में जाके इंक्रीज़ होता है और ये जो है तकरीबन two point three, minus two point three, two point two पे जाके वो क्या होता है उससे आगे ऑनवर्ड वो, वो कांस्टेंट बिहेवियर आता है उसका, ठीक है। यहाँ पे भी जो है इसके डिफरेंट ये यानी मतलब बिहेवियर है, ये थीटा की क्वेश्चंस के लिए जो कि हमारे पास यानी ये एनर्जी क्वेश्चंस जो उसके लिए भी एच के अगेंस्ट जो पैरामीटर्स है वो इंक्रीज़ हो के फिर एकदम से वो एक कांस्टेंट वैल्यूज़ की तरफ चले जाते हैं। इसमें भी ये बिहेवियर आ रहा है, ठीक है। तो ये सारे यानी ग्राफ्स इसमें कि वो इंक्रीज़ और फिर उसके बाद क्या हो रहा है वो कांस्टेंट वैल्यूज़ की तरफ उसको लेके जा रहे हैं, ठीक है।
इसमें जो है क्या हो रहा है कि इस पैरामीटर जो कि ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल इसके अगेंस्ट ये क्या हो रहा है, इसकी वैल्यूज डिक्रीज़ होती जा रही है एफ़ की, ठीक है ना। ये वो इक्वेशंस थी जिसमें मोमेंटम इक्वेशन है, तो मोमेंटम उसका क्या होता जा रहा है, डिक्रीज़ होता जा रहा है, ए, मतलब न्यू की वैल्यू के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर भी वो चूँकि डिक्रीज़ आ रहा है हमारे पास, इसमें डिक्रीजिंग जा रहा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें ये वाले, ये सारे ग्राफ तकरीबन एक जैसे हैं। तो अब ये जो इस पेपर को थोड़ा सा हम ज़रा अच्छे तरीके से देखेंगे क्योंकि हमारा अपना पेपर है, ठीक है ना। तो वो तो चूँकि वो पहले वाला पेपर था उसको बस थोड़ा सा इस तरीके से याद कर लो जैसे मैंने बताया अभी थोड़ा सा डिस्कस किया, ठीक है ना। उसको फिर नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।